हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Masti and food में। आज हम बनाने जा रहे हैं कैरेट Pumpkin soup, यानी कि गाजर और कद्दू का soup बनाने जा रहे हैं। यहाँ पे मैंने लगभग 250 ग्राम कद्दू लिया है। इसे मैंने छील के और छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। इसी के साथ में हमने लिया है यहाँ पे एक गाजर, तो यहाँ पे मैंने गाजर को भी छोटे-छोटे स्लाइसेस में कट कर लिया है। इसके साथ हमने एक छोटा प्याज जिसको मैंने स्लाइस में कट कर लिया है लिया है और एक चार से पाँच लहसुन की कलियाँ जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। अब हम गैस के ऊपर एक बर्तन गरम करने के लिए रख देंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच तेल। यहाँ पे तेल कम ही इस्तेमाल करना है, आप चाहें तो इसकी जगह पे बटर या घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है। यहाँ पे मैं लहसुन कटा हुआ डालूंगी और लहसुन को एक से दो मिनट हम सौटे करेंगे। हल्का सा भुन जाए तब तक हम इसको पका लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज और प्याज को भी हम दो से तीन मिनट चलाते हुए पका लेंगे। प्याज हल्का सा ट्रांसलूसेंट हो जाए तब तक ही हम इसको पकाएंगे, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ गाजर और कटा हुआ कद्दू। अब हम इसे भी दो से तीन मिनट चलाते हुए पका लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। और यहाँ पे मैं एक चौथाई छोटा चम्मच कूटी हुई काली मिर्च डालूंगी। अब हम इसे मिक्स करेंगे और इसे एक से दो मिनट वापस से चला के पकाएंगे। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ पे लगभग तीन कप मैं पानी डाल रही हूँ। आप पानी अपने हिसाब से डाल सकते हैं, यानी कि आपको soup कितना पतला या कितना गाढ़ा चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें उबाल आने का वेट करेंगे और लगभग पाँच से सात मिनट लो मीडियम फ्लेम पे हम इसे पकने देंगे। आप चाहें तो बीच में इसे चेक कर सकते हैं नाइफ़ की मदद से और फिर गैस का फ्लेम आप बंद कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा कद्दू सॉफ्ट हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे हम ब्लेंड करेंगे। आप किसी भी ब्लेंडर की मदद से इसे ब्लेंड कर सकते हैं या फिर आप मिक्सर में भी लगा सकते हैं इसे। तो यहाँ पे मैंने इसको पीस लिया है। अब हम इसको स्ट्रेन करेंगे। तो यहाँ पे छन्नी की मदद से हम इसे स्ट्रेन करेंगे ताकि इसके जो मोटे-मोटे पीसेस हैं वो छन्नी में छन जाए।
यहाँ पे हमने soup को स्ट्रेन कर लिया है। ये हमारा soup रेडी हो गया है। अब हम इसको गरम करेंगे। तो यहाँ पे सेम पतीले में मैं soup को डालूँगी और इसे गरम करने के लिए रख दूँगी। बस इसमें एक से दो उबाल आ जाए तो हमारा soup रेडी हो जाएगा। ये देखिए हमारा soup कितना स्मूथ कंसिस्टेंसी का बना है। soup में उबाल आ चुका है और ये हमारा soup बनके तैयार हो चुका है। अब हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और soup को गर्मा गर्म सर्व करेंगे सर्विंग बोल में। ये देखिए हमारा soup तैयार हो चुका है। थोड़ा सा हम रेड चिली फ्लेक्स ऊपर से डालेंगे और इसके ऊपर हम थोड़ा सा फ्रेश क्रीम डालेंगे। आप चाहें तो घर की मलाई भी इसके ऊपर थोड़ा सा डाल सकते हैं और इसे फाइनली गार्निश करेंगे हरे धनिए के साथ में। आप भी इसे ज़रूर बनाएं और अगर आपको मेरे चैनल की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, share और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए।